हाँ तो नमस्कार जी, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। और आप सभी लोग इंतज़ार कर रहे थे ऐसी वीडियोस का जिसमें आपको बहुत कम समय में एक अच्छे नंबर आ सकते हैं, ठीक है ना? अगर आप टेंथ क्लास के स्टूडेंट हैं और आप बिहार बोर्ड का एग्जाम देने वाले या फिर और किसी भी बोर्ड का, अगर आपके एग्जाम में हिंद मतलब संस्कृत अनुवाद आता है, यानी संस्कृत में अनुवाद करना हिंदी से संस्कृत में, जैसा कि आप देख रहे हैं गंगा हिमालय से निकलती है, पिता के साथ पुत्र जाता है, वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, कर्म से सफलता मिलती है, इस तरह के वाक्य दिए रहते हैं हिंदी में और आपको उन्हें संस्कृत में करना होता है, और जो कि छः नंबर का आता है प्यारे बच्चों, है ना? तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखें। हम उम्मीद करते हैं अगर आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे, इसमें से मैंने पचास क्वेश्चंस बताए हैं और उसमें से कम से कम पाँच क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आने की संभावना है, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही वीडियो आएगा, इसके बाद भी आपको वीडियोस आएंगे वन टू थ्री फोर करके। ये आपका पार्ट वन है, इसके बाद वाले वीडियोस भी देखना ना भूलें, ठीक है। आप इस वीडियो में जितने भी प्रश्न मैं आपको बता रहा हूँ उसको एक बार अच्छे से देख लें, एक बार, दो बार, तीन बार देख लें, फिर मैं उसका पीडीएफ आपको दे दूंगा बिना आंसर शीट का, आप उसको खुद से बनाने का प्रयास करें। जितने भी क्वेश्चन 2011 से लेकर के 22 तक में पूछे गए हैं, अगर आप उनका प्रैक्टिस कर लेते हैं तो आपके एग्जाम में सारे क्वेश्चंस बन जाएंगे। आइए हम वीडियो को शुरुआत करते हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए प्यारे बच्चों तो सब लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसमें क्या होने वाला है ना कि आपको ऐसी बहुत सारी वीडियोज़ मिलने वाली हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो अंतिम में आप लोग लाइक वगैरह जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा। पहला क्वेश्चन देखिए, सबसे फर्स्ट क्वेश्चन क्या लिखा गया है। पहला क्वेश्चन है बच्चों की गंगा हिमालय से निकलती है, इसका क्या होता है? तो कहते हैं गंगा का होता है गंगा, है ना, हिमालय से मतलब हिमालयात, निकलती का आप कह सकते हो निर्गच्छति या निःसरती, है ना, निःसरती कह सकते हैं यहाँ पर, आप यहाँ पर निःसरती भी कह सकते हैं, ठीक है ना, निःसरती, चलो बच्चों, है ना, निःसरती होता है ना, सरती, इस तरह से आप कह सकते हो, ठीक है ना, निःसरती, तो ये भी सही है। अगला क्वेश्चन बच्चों, पिता के साथ पुत्र जाता है, इसका संस्कृत अनुवाद क्या होगा? पिता के साथ तो लिखते हैं, है ना, पिता के साथ लिखते हैं पितृ सह, है ना, पितृ लिखना चाहिए मेरे साथ, है ना, पितृ ऐसे लिखो, पितृ सह पुत्र गच्छति, मतलब पिता के साथ पुत्र जाता है। अगला प्रश्न पूछा गया है कि हम लोगों की परीक्षा कब होगी। हम लोगों को क्या बोलते हैं? हम लोगों की मतलब अस्माकम, षष्ठी विभक्ति है, अस्माकम हो जाएगा, अस्माकम। परीक्षा को लिखते हैं परीक्षा, कब को बोलते हैं कदा, और होगी को कहते हैं भविष्यति, भविष्यतः भविष्यन्ति, है ना, भविष्यतः सॉरी भविष्यति भविष्यतः भविष्यन्ति, यानी कि यहाँ पर कौन सा लकार लगा, यहाँ पर आपका लग गया लिरिट लकार, ठीक है ना। अगर आप अगर आप इतना डीप में नहीं जा सकते तो चुपचाप इसको रट लीजिए कि गंगा हिमालय से निकलती है, मतलब गंगा हिमालयात नहीं सरती, पिता के साथ पुत्र जाता है तो पितृ सह पुत्र गच्छति, हम लोगों की परीक्षा कब होगी तो अस्माकम परीक्षा कदा भविष्यति। बस आपको इस तरह से जैसा है वैसे ही आप इसको रट लीजिए बच्चों। आगे बढ़ जाएं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आता है नंबर चार, मैं इतिहास पढ़ता हूँ। मैं को बोलते हैं अहम, इतिहास को बोलते हैं अस्माना, इतिहासम पढ़ता हूँ मतलब पठामी, अहम इतिहासम पठामी। अगला प्रश्न क्या आता है कि तुम्हारा क्या नाम है, ठीक है बच्चों, तो लिखते हैं तुम्हारा को तव नाम किम अस्ति, किम अस्ति मतलब तुम्हारा नाम क्या है, क्वेश्चन मार्क छूट गया। अगला आता है मुझे पुस्तक दो मतलब मह्यम पुस्तकम देही मतलब मुझे पुस्तक दो। अगर मैं आपके सामने से लिखूँगा तो बच्चों बहुत टाइम लग जाएगा, इसलिए मैंने सोचा मैं पहले से लिख के लाता हूँ ताकि बहुत ईजी हो, ठीक है ना? तो अब इसको सीधा रट लीजिए कि मैं इतिहास पढ़ता हूँ, हम इतिहासम पठामी। अगला आता है तुम्हारा नाम क्या है? त्वम, है ना? त्व नाम किम अस्ति, है ना? उसके बाद कि मुझे पुस्तक दो तो मह्यम पुस्तकम देही। क्वेश्चन नंबर सेवन देखेंगे कि कल मोहन विद्यालय नहीं गया। कल को बोलते हैं बच्चों हयह हयह मतलब होता है कल। मोहन को कहते हैं मोहना, विद्यालय को कहते हैं विद्यालयम, नहीं को बोलते हैं नौ, और गया को मतलब गतवान। गतवान या फिर आप यहाँ पर अगच्छत भी लिख सकते हैं। मन करें तो बच्चों अगच्छत भी लिख सकते हैं। अगच्छत मतलब नहीं गया। ठीक है ना? आगे क्वेश्चन आता है हमारा कि गाय चढ़ती है तो गौ चरती, आसान है। वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, ये तो क्वेश्चन बिल्कुल आता है। वृक्ष से मतलब वृक्षात। पत्ते गिरते हैं तो पत्ते बच्चों बहुवचन होता है, पत्रम पत्रे पत्राणी तो यहाँ पर हो जाएगा पत्राणी। और एक गिरते हैं तो पतती, दो गिरते हैं तो पततः, अधिक गिरते हैं तो पतंती। अर्थात हम कह सकते हैं वृक्षात पत्राणी पतंती। ये है ना, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। मुझे ऐसा बिल्कुल लग रहा है ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट प्यारे बच्चों इस बार एग्जाम में आएंगे। वृक्ष से पत्ते गिरते हैं तो कहते हैं वृक्षात पत्राणी पतंती। और एक क्वेश्चन मैंने यहाँ बताया था सबसे स्टार्टिंग में, सबसे स्टार्टिंग में बोला था मैंने कि हिमालय है ना, गंगा हिमालय से निकलती है तो कहते हैं गंगा हिमालयात नहीं सरती। ठीक है, आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आपके सामने आता है, दसवां नंबर क्वेश्चन। गंगा हिमालय से निकलती है, दो बार हो गया बच्चों, तो वही बोलेंगे गंगा हिमालयात नहीं है ना, नहीं गच्छति या नहीं सरती। कहते हैं कि सीता राम के साथ वन गई, ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। सीता को कहेंगे सीता रामे है ना, राम के साथ मतलब कि रामेण सह, वन को कहते हैं बच्चों वनम, और है ना गई को कहते हैं गतवती बोलो या गच्छति बोलो, तो यहाँ पर गतवती के जगह आप क्या बोल सकते हो, गच्छति मतलब गई। अगला क्वेश्चन क्या आता है कि मुझे लड्डू अच्छा लगता है, मुझे लड्डू अच्छा लगता है, मुझे को बोलते हैं है ना संस्कृत में मह्यम बच्चों, मह्यम, मह्यम मतलब होता है मुझे, और लड्डू को बोलते हैं मोदकम, मोदकम, और अच्छे लगते हैं मतलब रोचते, तो मह्यम मोदकम रोचते। अगला क्वेश्चन आपके सामने आता है, कर्म से सफलता मिलती है, मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। कर्म से सफलता मिलती है, इसको रट लीजिए, कर्मणा सफलता, कर्मणा सफलता प्राप्त नोती, प्राप्त नोती, या आप यहाँ पर मिलती भी लिख सकते हैं, मिलती, ये भी सही हो जाएगा बच्चों, है ना। लेकिन अगर आपको है पता सही ये है तो यही लिखो, गलती मत लिखना। कहते हैं बच्चों कर्मणा सफलता प्राप्त नोती। अल्लाह गरीब छात्रों को पुस्तक दो, कहते हैं कि ना गरीब को कहते हैं संस्कृत में निर्धनाय, छात्रों को कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान को के लिए, संप्रदान बच्चों यहाँ पर चौथी विभक्ति लगेगी, चौथी व्यक्ति का मतलब हो जाए निर्धनाय, निर्धनाय छात्रों को मतलब छात्राणाय, पुस्तक को मतलब पुस्तकम, पुस्तक मतलब पुस्तकम, दो को देही। अगला क्वेश्चन आता है कि कालिदास संस्कृत के कवि हैं, ये बहुत फेमस क्वेश्चन है, वीवीआई प्रश्न है। कालिदास संस्कृत के कवि हैं, कालिदासः संस्कृतस्य कविः अस्ति, कालिदासः संस्कृतस्य कवि, हाँ सॉरी संस्कृतस्य कवि अस्ति। अगर पूछा जाए कालिदास है ना, कालिदास कवियों में श्रेष्ठ हैं, तो कहते हैं कालिदासः कविषु श्रेष्ठः अस्ति।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्या आता है, वृक्ष से पत्ता गिरता है। देखो दोनों में अंतर है, वहां था पत्ते, यहाँ है पत्ता। वृक्ष से पत्ता गिरता है तो लिखेंगे वृक्षात, वृक्ष से पत्ता गिरता है, पत्ते होगा बच्चों, पत्ता नहीं पत्ते, पत्राणि पतंती। अगर लिखा जाए कि वृक्ष से एक पत्ते गिरते हैं, वृक्ष से, वृक्ष से एक पत्ते गिरते हैं, एक पत्ते, सॉरी एक पत्ता गिरता है, एक पत्ता गिरता है, तो इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। ध्यान देखिएगा, आज का होमवर्क आप लोग के लिए है कि इस वीडियो के नीचे आपको लिखना है कि वृक्ष एक पत्ता गिरता है, इसका संस्कृत क्या होगा। अगला क्वेश्चन आता है बच्चों की राजा दशरथ के चार पुत्र हैं। ये क्वेश्चन एमवीवीआई प्रश्न है। राजा दशरथ के चार पुत्र हैं। राजा को कहते हैं निरपह, निरपह, दशरथ को कहते हैं दशरथस्य, दशरथस्य, दशरथ के मतलब दशरथस्य, राम का रामस्य, देव का देवस्य, कहते हैं निरपह। कहते हैं बच्चों, है ना, निरपह, निरपह दशरथस्य चत्वारः पुत्रा आसन, पुत्रा आसन। आसन क्यों होगा बच्चों? है है तो आसन नहीं होगा, है है तो आसन नहीं होगा, है ना। असति सतः संति, संति होगा बच्चों, संति। आसन कब होता है? जब था रहे। आसन कब होता है? जब था रहे। अगला क्वेश्चन आता है कि है ना, भारत हमारा देश है, भारतम अस्माकम देशः वर्तते, वर्तते भारत, है ना, क्या लिखे, भारतम अस्माकम देशः वर्तते। अगला प्रश्न आपके सामने आता है उन्नीस नंबर क्वेश्चन, ध्यान से देखिएगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन क्या आता है कि मेरे साथ विद्यालय चलो, मेरे साथ मतलब मया सह विद्यालय चल, विद्यालय चल। अगला क्वेश्चन आता है उसकी पत्नी शिक्षिता है। कहते हैं बच्चों ये तस्य भार्या, भार्या मतलब पत्नी, उसकी को बोलते हैं तस्य, उसकी को बोलते हैं संस्कृत में तस्य, पत्नी को बोलते हैं भार्या, और शिक्षिता मतलब कि शिक्षित है, शिक्षिता को हम कहते हैं विदुषी ही असति, तो तस्य भार्या विदुषी ही असति। अगला आता है बच्चों आजकल वह गांव में रहता है। आजकल को संस्कृत में कहते हैं संप्रहना, संप्रति या अधुना। संप्रति वह को बच्चों अगर लड़का है तो सह, लड़की है तो सा लिखेंगे, तो कहते हैं संप्रति सह ग्रामे, ग्रामे वसति, वसति मतलब रहते हैं, अगर एक है तो वसति, दो है तो वसतः, अधिक है तो वसंती। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्या आता है कि दशरथ के चार पुत्र थे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट। कहते हैं मतलब दशरथ के मतलब दशरथस्य, है ना, चार को चत्वारः, पुत्र का पुत्रः आसन। क्यों लिखे पुत्रः? पुत्रम पुत्रे पुत्रः, देवः देवो देवः, पुत्रः पुत्रो पुत्रः, है ना। तो बच्चों यहाँ पर हो जाएगा, है ना, बहुवचन। आसन क्यों होगा? तो कहते हैं कि हाँ, कहते हैं बच्चों आ, मतलब कि उसके अनुसार से चलेंगे, अगर भूतकाल है इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा आसन, है ना, आसित आसताम आसन। पहला होता है आशित, एक वचन आसित, आसताम दो वचन आसताम, और बहुवचन आसन, तो बहुवचन हो जाएगा आसन। अगला क्वेश्चन आता है मैं भी संस्कृत पढ़ूंगा, अहम अपि संस्कृतम पठिष्यामि, अहम अपि संस्कृतम पठिष्यामि मतलब मैं भी संस्कृत पढ़ूंगा। अगला आता है भिखारियों को भीख दो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भिखारियों को मतलब कि बच्चों है ना, भिक्षुकेभ्यः भिक्षाम देहि, भिक्षुकेभ्यः भिक्षाम देहि। अगला क्वेश्चन आपके सामने आता है कि नीतीश कुमार बिहार के मुख्यमंत्री हैं, तो कहते हैं बच्चों नीतीश कुमार को कहते हैं कि नीतीश कुमार बिहार के मतलब बिहारस्य मुख्यमंत्री अस्ति। अगला आता है बच्चों, सरोवर के चारों ओर वृक्ष हैं तो सरोवरम परितः वृक्षाः सन्ति। परितः क्यों होता है? चारों ओर को बोलते हैं परितः। अगला आता है कि छात्रों को परिश्रम से पढ़ना चाहिए। छात्रों को मतलब कि छात्रः छात्रः परिश्रमेण मतलब परिश्रम से पढ़ना चाहिए मतलब पठेयुः पठेयुः, है ना, पठेयुः पढ़ना चाहिए, लोट लकार। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके सामने क्या आता है कि घोड़े सड़क पर दौड़ते हैं। कहते हैं घोड़े मतलब अश्वः, सड़क पर मतलब मार्गे धावंती। विद्या से ज्ञान की प्राप्ति होती है, विद्या से मतलब विद्या ज्ञानम मिलती। अगला आता है भिक्षु को धन दो, कहते हैं भिक्षुकाय धनम देही, भिक्षुकाय धनम देही, भिक्षुकाय धनम देही। पूरी वीडियो को आप अच्छे से देखें, फिर आप इसको एक दो बार बनाने का प्रैक्टिस करें, आपका सारा क्वेश्चन बनेगा। अगला क्वेश्चन आता है बच्चों, राम पे ना, राम पिता के साथ घर गया। कितना आसान है। राम को लिखते क्या है? राम को लिखते हैं राम, पिता को लिखते हैं पित्रा, साथ को लिखते हैं सह, घर को लिखते हैं गृहम, और गया को बच्चों है ना गतवान लिखो या अगच्छत लिखो। अगला, कवियों में कालिदास श्रेष्ठ हैं, ये एमवीवीआई प्रश्न है, पक्का एग्जाम में आता है। कहते हैं कवि नाम, कवियों में कवि नाम या कविशु लिखना चाहिए ना, कवियों में तो कविशु गलत है, ये कविशु होगा, कविशु, कविशु कालिदासः श्रेष्ठः अस्ति, अस्ति। अगला, हिमालय पहाड़ से गंगा निकलती है। क्या कहते हैं हिमालय पहाड़ से, दोनों साथ में है ना हिमालय पहाड़, तो लिखेंगे बच्चों हिमालय पर्वतात, हिमालय पर्वतात मतलब हिमालय पहाड़ से गंगा को गंगा निकालने है ना, है ना, निकलने को बोलते हैं निहिसरती। तो हिमालय पर्वतात गंगा निहिसरती। अगला क्वेश्चन आपके सामने 34 बच्चों, तुम कब पटना जाओगे? तुमको बोलते हैं त्वम, कब को कदा, पाटलिपुत्रम है ना गमिष्यसि। अगला क्वेश्चन है कि चाणक्य अर्थशास्त्र के विद्वान थे, चाणक्य अर्थशास्त्रस्य विद्वान अस्ति आसीत्। मुझे संस्कृत अच्छी लगती है तो मह्यम संस्कृतम रोचते, संस्कृत अच्छी लगती है तो संस्कृत रोचते, लड्डू अच्छी लगती है तो मुंदकम सॉरी मोदकम रोचते। अगला क्वेश्चन आपके सामने आता है कि ऋतुओं का राजा बसंत है, कहते हैं ऋतुनाम राजा बसंतः अस्ति। गंगा का जल पवित्र है, गंगया जलम पवित्रम अस्ति, गंगया जलम पवित्रम अस्ति मतलब गंगा का जल पवित्र है, है ना। ऋतु है ना, ऋतु नाम, ऋतु नाम राजा वसंतः अस्ति। राम पिता के स्मरण करता है, राम पिता का स्मरण करता है, राम जनकस्य स्मरणम करोति। राम तो लिखेंगे राम, पिता का पिता जनकस्य, जनक मतलब पिता, स्मरण मतलब स्मरणम, करता है मतलब करोति। अगला बच्चों 40 नंबर क्वेश्चन आता है कि वह शेर से डरता है, बहुत इंपॉर्टेंट एमवीवीआई प्रश्न है, एमवीवीआई प्रश्न है, most very very important question है कि वह शेर से डरता है तो सह को बोलते हैं ना, वह को बोलते हैं सह, शेर से मतलब कि सिंहात विभेति, या बच्चों आप लिख सकते हैं व्याघ्रात विभेति, व्याघ्रात विभेति भी लिखें, 100% सही है, विभेति सह व्याघ्रात विभेति ही। अगला क्वेश्चन आता है बच्चों कि पंडित दिनेश एक वैद्य हैं, पंडित दिनेश एक वेद हैं, कहते हैं पंडित दिनेश एक एकः एकः वेदः अस्ति, वेदः अस्ति। एकम कब होगा? जब यहाँ पर बच्चों नपुंसक होगा। ठीक है, अगला कहते हैं कि पटना गंगा नदी के किनारे है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पटना बच्चों पाटलिपुत्रम, पाटलिपुत्रम, ध्यान दीजिएगा, पाटलिपुत्रम गंगया तटे अस्ति, किनारे को बोलते हैं तटे अस्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आता है, मेरा एक मित्र सुभाष है, मम एकः, मम एकः, मम एकः मित्रम सुभाषः अस्ति। अगला आता है, मैं भी संस्कृत पढ़ूंगा, मैं को अहम, भी को अपि, संस्कृत को संस्कृतम, पढ़ूंगा मतलब पठिष्यामि। अगला आता है, आजकल वह गांव में, है ना, आजकल वह गांव में रहता है, आजकल मतलब संप्रति सह ग्रामे निवसति, है ना, संप्रति, संप्रति ही मतलब आजकल, वह को बोलते हैं सह, गांव में मतलब ग्रामे, वसति या, है ना, वसति या निवासति, निवासति, निवासति बच्चों। ठीक है, इस तरह से आप इसको बढ़िया से पढ़ सकते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर आता है 46 नंबर क्वेश्चन कि उसकी पत्नी शिक्षिता है, उसकी, उसकी पत्नी शिक्षिता है, ये मैंने आपको पढ़ाया है बच्चों कि तस्य भार्या शिक्षितः अस्ति। कहते हैं कि यह सुंदर घर है, तो एतत्, एतत् मतलब यह, क्योंकि नपुंसक है, घर को गृहम, सुंदर को सुंदरम, है को अस्ति। 48 में इसके चारों तरफ सड़क हैं, तो इसको मतलब इदम परितः मार्गाणि संति, मार्गानी मतलब होता है मार्ग, मतलब होता है बच्चों सड़क, मार्गाणी मतलब बहुत सारे सड़क। चलिए 49 नंबर क्वेश्चन में मैं भी यहीं रहता हूं, मैं को बोलूंगा अहम, भी को बोलूंगा अपि, यहीं को बोलेंगे अत्रेव, और रहता हूं मतलब निवासामी, निवासामी, निवासति निवासतः निवासंती निवाससी निवासतः निवासत निवासामी, है ना, निवासामी निवासामः। चलो कहते हैं बच्चों कि मैं चार भाई हूँ, मैं चार भाई हूँ मतलब अहम चत्वारः भ्रातरः अस्मि, हूँ का मतलब अस्मि। आज का होमवर्क प्यारे बच्चों आपको नीचे कमेंट करना है। मैं पहला क्वेश्चन लिखता हूँ, नंबर है ना, पहला क्वेश्चन कि वृक्ष से एक पत्ते गिरते हैं, वृक्ष से एक पत्ता गिरता है, एक पत्ता गिरता है, सबसे पहला प्रश्न गिरता है। नंबर दूसरा, राजा दशरथ के चार पुत्र थे, राजा दशरथ के, के चार पुत्र थे, चार पुत्र थे। नंबर तीसरा, मैं रोज क्लास करता हूँ, रोज क्लास करता हूँ, करता हूँ। वह दसवीं में पढ़ता है, दसवीं में पढ़ता है, पढ़ता है। नंबर पाँच, बिहार, है ना, बिहार एक प्राचीन राज्य है, प्राचीन राज्य है। इन सभी प्रश्नों का उत्तर आप लोग इस वीडियो के नीचे कमेंट करेंगे। हम उम्मीद करते हैं वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा बच्चों। अगर आप ऐसी वीडियोस और चाहते हैं तो मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों में एक बार जरूर शेयर कीजिए। मैं चाहता हूँ इस वीडियो को कम से कम पाँच के शेयर होना चाहिए और लाइक की संख्या अगर इस वीडियो पर बच्चों पाँच के लाइक हो जाती है अड़तालीस घंटे के अंदर में, तो अगली वीडियोज़ आपको बहुत जल्दी मिलेगी। लव you बच्चों, आप सभी लोग अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद आप सभी का।
चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पेड क्लास में आपको इसका नोट्स मिलता है। आप चाहते हैं गुरुजी इसका पूरा नोट्स मिल जाए तो मैंने ढाई सौ क्वेश्चन लिख के रखे हैं, उसका नोट्स अनुवाद का आपको मिल जाएगा। लेने के लिए प्यारे बच्चों आप सभी लोग हमारे ग्रुप में जुड़े रहें। हमारे पेड क्लास में हमारे एप्लीकेशन पर क्रैश कोर्स होता है। Double seven double zero eight seven nine four five three इस पर कॉल करें, या बच्चों six two zero one three two zero five nine eight इस पर कॉल करें। टू फिफ्टी वन रुपीज़ में आप हमारा पूरा नोट्स ले सकते हैं। जिसने अभी तक नहीं लिया जरूर ले लें बच्चों। धन्यवाद आप सभी का। लव यू बच्चों।